आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Two bulbs of rated power 60 watts and 100 watt have same specified voltage 220 volts are connected in series to a 4 volt 40 volt DC source, है ना। अब हमारे पास चार ऑप्शन है। Option 1 60 watt bulb gives more brightness, option 2 100 watt bulb gives more brightness, option 3 100 watt bulb will get fused, option 4 60 watt bulb gets fused. तो सबसे पहले इसका डायग्राम बना लेते हैं ना। We have two bulbs, bulb 1 and second one is this bulb 2। इसकी भी पावर रेटिंग है 60 वाट, है ना, और इसकी पावर रेटिंग है 100 वाट, और स्पेसिफाइड वोल्टेज दोनों की सेम है, इसकी 220 वोल्ट और इसकी भी 220 वोल्ट। अब इन दोनों को सीरीज में जोड़ दिया गया है with a battery of 440 volt DC, है ना। We have a 440 volt DC source here, right. अब इन दोनों का रेसिस्टेंस निकाल देते हैं। पहले वाले का रेसिस्टेंस है ना, दिस इज आर वन, इसकी रेसिस्टेंस मान लेते हैं आर वन और ये रेसिस्टेंस मान लेते हैं आर टू। तो आर वन क्या हो जाएगा, resistance equals to V square upon में पी, है ना। तो ये आ जाएगी 220 इंटू 220 डिवाइडेड बाय 60। तो सॉल्व करेंगे तो इट इज 220 इंटू 22 अपॉन में 6। सिमिलरली आर टू आप कैलकुलेट कर सकते हैं, आर टू हो जाएगी 220 इंटू 220 डिवाइडेड बाय 100। ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएगा 0 0 से, तो 22 इंटू 22 484, इट इज 484 ओम्स, है ना। अब देखिए आर वन की वैल्यू और आर टू की वैल्यू में कंपेयर करिए, है ना। आर वन और आर टू की वैल्यू में कंपेयर करेंगे तो आपको पता चलेगा कि R one is greater than R two, R one is greater than R two. तो अगर वोल्टेज डिवाइड होगा, चूंकि ये वोल्टेज है ना, वोल्टेज ये सीरीज में डिवाइड होगा आर वन पे और आर टू पे, तो चूंकि R one is greater than R two, तो V one is greater than V two, है ना, V one is greater than V two. अगर ये दोनों रेसिस्टेंस की बात करें, है ना, दोनों रेसिस्टेंस की बात करें तो अगर ये इक्वल होते दोनों रेसिस्टेंस, इफ, है ना, if R one equals to R two, दोनों आपस में इक्वल होते हैं तो इन दोनों पे जो वोल्टेज आता वी वन और वी टू दोनों इक्वल आते, है ना। V one equals to V two equals to total voltage का आधा, 440 by two that is equals to 220 volts.
लेकिन since R1 is greater than R2 तो V1 is greater than V2, यहाँ पर जो वोल्टेज आएगी that is will be greater than V2, right. और वो V1 will be greater than 220 volts, V1 will be greater than 220 volts. अब V1 voltage 220 वोल्ट से ज़्यादा हो गया और इसकी मैक्सिमम पावर रेटिंग है 220 वोल्ट्स, तो क्या होगा कि बल्ब आपका B1 will fuse, यानी कि 60 वाट वाला बल्ब आपका फ्यूज हो जाएगा, है ना। सो 60 watt, 60 watt bulb gets fused. So correct answer is option 4.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।